यूगेन चित्त स्यपदेन वाच्चाम्, मलं शरीरस्यचवैत्यकेन् यूपाकरोतं प्रवरं मुनीनां पतन्जलिंप्राण्जलिरानतोस्में ओम यूब्रह्मानं विदधाति पूर्वं यूवय वेदास्य प्रहिनोतितस्में तम्हदे वमात्मः बुद्धि प्रकासं मुमक्षुर्वय शर्णमहं प्रपद्ये स्थुतामया वरदावेदमाता प्रचोधयंतां पावमानें द्विजानां आयहु प्राणं प्रजां पशं कीर्थिम् द्रविणं प्रम्मवर्चशं मैयंधत्वा ब्रजत ब्रह्मलोकं स्वाह ओम्योगेन चित्त श्यपदेन वाचाम् मलं शरीर स्चवेद्यकेना योपा करोतं प्रवरं मुनीनां पतन जलिम प्रान जली रान तो श्मी परम्पिताफर में सुल्लाई प्रणाम गर्दे प्रम्स्रद्धे गुरु अरहरुमा प्रणाम योग चौतारी को संपून ठीम लाई पनी साधर प्रणाम का साथ ही उपस्तिच संपून महान भावरु को यस स्वाध्याय सत्र मां आर्दिक स्वागत गर्दचू हामिले योग दर्शन को कक्ष्या मां पहिलोपाद को आविर्थी सहीत यसको यथा सक्य हामिले ब्याख्या यसका बारे मां छल्पल इत्यादी हामिले गर्व चार पाद यसका रहे का चन प्रारम भयो की महार्शी पतंज लिदे बननु उन्चा यो अधिकारी जो चा जसको योग मां थी अधिकार चा त्यसका लागी समाधी पाद्थ अब योग का योग को नाम योग को अर्थ व्रित्ति भेद योग का भेद फलको भेद अनेक अनेक तरीका हरूपनिंब बताईए कसरीती योगलाई प्राप्तिगर्ण सक्किन जाए एक बाटो समातेर मत्रई हामिले जानुपर्चा बंदे चाहिए अनेक प्रकार का अनेक तरीका हरूपनिंब तेसे मां इश्वर प्रणिधान पनी आयो इश्वर को नाम पनी यहां थपियो और आन्तिम मां इसको निसकर्ष निकालियो कि जती पनी यह संस्कार अरूचन व्रित्ति अरूचन इचित्तक का व्रित्ति अरूचब सान्त भाय समाप्त भाय अधा सबय निर्वीज भाय वने सबय को निर्वीरोद भाय को अवस्ता मां यह निर्वीज समाधी हुंचा तेई कर केवल्य को अवस्ता हो तेई प्राप्ति को हम्रों उद्देश्य हो जो समाधी पाद्मा अब समाधी पाद्मा सब योग को स्वरूप बेदादी सब बढ़न करें इसका उपाई पनी बताईये मुख्य रूप मां उपाई जो बताईयो जहां बाटा प्रते साधकले प्रारंब गरनों पर्दशा त्यों हो अभ्यास्र बैराग्य कि नहीं कि जती उच्छ इस्तिति मां पुगे पनी अभ्यास गरने पर शांगसारिक रागमा जानु वह नुटे सांगसारिक बैराग्य उनवड़ नवाइद यो इस्तिति मां पुगे बहुत कि अपना संपून अव दैनिक ब्यवार जीवन मा यो लोक माचा बने दैनिक ब्यवार को जीवन आपनो जीवन दनने ता चाहिए अंदे दैनिक ब्यवार तो चलाव नहीं पर ला इन शरीर माध्यम खलू धरम साधन प्रतेक कर्मगरना ता सरीर चाहिए। त्यसमा बताईयों कि भाई जती जीवन निर्वहन का लागे आवश्यक्ष तेती सम्मगरने ये वंद्या ज्यादा संग रहा का पछी न लागने। तो मुख्य रूप मां समाधी पाद मां योग का पुरात गरिये तरह यो योग कसरी प्राप्त वयों कि अंतहकरण सुद्ध उनों पर्दचा अव अंतहकरण मां बिविद मल अरूराय है। क्ले शरूर आये। जन्म जन्मांतर का संसकार का विविदती भी जरू थपिदाई गये। थपिदाई गये। तचित्य कसरी शुद्धोस पुरानों लेशो कसरी बाहिर निश्कोस। अब पहलो वाला तो उच्छ अधिकारी का लागी वर जसको अधिकार चा जो तयार चा समाधी का लागी। तब पता यो कि अवा साधन अरू को बारे मां पनी बर्णन करीं चा कि यो जो दोस्तरों साधन पाद चा अवा हमीले जसको बर्णन करना गई रहे का चाओं यो स्ाधनड पाध मम साधन अरोप प्रमुक्ता χो यह समा मध्यमकोठी का बताय यह मध्यमकोठी का बननाले के बनें चा कसलाई मानियो तो मध्यमकोठी का बने चित्त कहानीर चित्त को इस्तर केच यदी हामरो चित्त एक नमें शिप्त चा मूड चा मने यस पची को अरको पाद फेरियांच। उशिप्तमा मूल रूप मारा गुंड रहें रजोगुन का सात में तमी यसे वणरभ निटाला सातोगुं रहें અनी। नि मेख मोड़्यान जाального जो युआ शिप्त को विशेश जैर्जो गुंडल टा तरशे। एमिशचे विविक शिप्त को श्डियांच। योग का द्रिष्टी कोणले देरे गुच्च हो सामान्य अवस्ता होई रजोगुण को प्रविर्ती तछा रजोगुण का प्रविर्ती का संसंग है के जा कुने बेला सत्तो गुण को पनी प्रकास तेसमा परगुच। मुझरूप मात होदरा जोगुण तरतेसमा सतो गुण को प्रकास पनिया। तो मद्यम स्रेणी को जो साधक चा जसको चित्त समाहित चाई न त्यसका लागी यो साधन पाद बताईयों कि चंचल चित्त वाला जो मद्यम स्रेणी को अधिकारी चा त्यसका लागी चित्त इस्तिरगर्ना समाधी पाद प्रारं ब्रदरियों जसरे पहिलो में सिदै अधिकारी का लागी वनेर अथा वनेर प्रारम्म करी ओ अनि त्याक केवाट कूरा प्रारम्म गरियो दो योगहाँ चित्त वरिक्ती Kab explorer कि अरुको निरोध होनु, तियो हो समाध्य को अवСТद हो, योग को अवस्ता हो. तो यहा नेर क्यचा अरी क्चित चंचल छिर उसन्स कित तो छित अलाइ स्थिर गरशों ते यहां नेरा योग का भारे माय ौब जाने जाने पछी योग का मार्ग मां धेरई बाधा अरो अपनी आए अवकलेश हरू पनिए अहटावंदू चा बाधा अरू लाई पनिए अटावंदू चा तो त्यस्का लागी यहां बताईयो कि बिभित साधन हरू मां सबै वंदा पहले क्रिया योग को वर्णन गरियो क्रिया और यह प्रारम गरीयों कि असको आसे क्यों हो उदेश्ची क्यों को महुत्ति क्यों अनियों कॉसले गरने हो साधक ले गरने हो वाय बारे महाने देरे कंफ्यूच नहीं एक ठाव मां देरेई जसले योग को सार्टिपिकाड लिये ता आपुलाई साधक बनना रूचाओं देनन योग को सार्टिपिकाड लिए सके अब ता आपुलाई योग को प्रशिक्षक बनना चाहिं ज्यादा यादा के बनुव राम्रो इस्थिति वहां हरूद्म्याहां हरू आमि डेरेई जसो अनुभाव गर्द चाहिं साधक बने मनें साधक महाई नम्मात पहले हर्दवार एक पटक गयको अन्य गयको मत परशिक्षकों साधक तो यह इज देखिया आया परशे देखिया ता साधक अब क्यों वास्तव इस्थितिला मैंले अईले सम्मा आपनों जीवन मां आत्मसाध गर्न सके को चाहिं कि मेरो साधना को गती नहीं अगारी राम्री वर्णों साधक नहीं मनन सके को चाहिं स्वामी जी महराज संगा लगवग लगवग कंखल मां होंदा दुए अजार दुए मां मेरो यह सरी मौं गरेवाट मन मां लाग्यों मां बेड़ गरनादा तेस्ते यह बड़ा बढ़िया संत थिये बाद का महर्शी महेश्योगी जसको यह प्रतिष्टान नेपाल मां देर प्रारम्म करें तो यह सब क्रिया योग कसका लागी तो मेले बंद खोजे को विशय के हो यह साधक का लागी हो अब यह यह प्रशिक्षक नहीं उनुंचा बने अब प्रशिक्षक का लागी तो साधक के कहला विशय नहीं बाए ना कि नकी यह लेता पड़ाओने हो बताओने हो यह तो यह यह पूर्ण रूप मां प्रशिक्षक होनुंचा बने यह तेरे देरे कि दन्यबाद शिक्षक उनुं परच शिकवनु परच तरव साधक का बारे मां बतायों तो में साधक को कुरा यह यह गर्द चुँआ कि साधक का बारे मां के बनी कि जो आपनो मन बुद्धी लाइं लगाए रहा कि ऐकाग्र चित्त भाए कि जो साधना गर्द चाथ क्यों साधक हो मैं पूरा बुजन में आपनो मन बुद्धी एकठाव मा लागे को चा और अनी मन आपनो एकाग्रत चा और आप तेसले साधना गर्न चाहन चा दिन निरंतर साधना गर्ना कोशिश गरी रहे को चा त्यों साधक हो तो साधक का लागे यहो जो साधना चाहन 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 और यहां एक एक पूरा शीकर उनों बंदा अपनी मन एकाग्रत साधना क्यों तो यह आया साधना कसरी बल्वती हुँचा साधना बल्वती हुँचा साथू आई ना अवाजर लोलाए सब लागे आधा है आयो की आया साथू कहीं चाहा यो सुन्नु बात यो देरेली तो सुन्नु बात यह साथू सुन्नो बात यह साना जील्वन सुन्न बात यह सटू अभोर्णे तिव त्यों niż ता सट侌 वानना लें तो तो यह तो सुन्नो बात या थाह नी आछ यो जमसामनि तरको अभ्यास हुणीना तब आपनु बिस्तार ली जानफात्षा आपन विस्तार बिया अफलीज़ रह Twice छर्णा क데 अत्री अश्यज़ को पुमह जल तक घ्रक्टन का अपनो बिस्तार लिदायाई जानाचिक तो एरने आहेना, खती जड़ो लागे वनेर, आमने क्ये गरने हो, चारही तिरका क्ये गरचाऊं, अब महिले तो क्ये गरचु बीच में, तीन-चारोटा मूल एवटा लगाई दियो, तीन-चारोटा अरुपन नविद्रून वनेर, ते लगाई दिन्चु, और गास पात उम मूरे वने, उनिया लाइ उखेले रा फाल दिन्चु, बारी में पनी तरिकारी लगाउनु बने, त्यो बोट बिरुवा लहरा पात सप्कब सप्रिन्चु, जब हमिले चारही तिरको घास पात उखेले रा फाल दिन्चु, राम्रो राम्रो मल जल तेहां हाल चुँ, तके साधना एवटा निरंतर अभ्यास हो, यो निरंतर को अभ्यास हुदई गयो, हुदई गयो, हुदई गयो, हुदई गयो बने, साधकले आपना असुद्धी हरूलाई क्रमसा हटाऊंचा, साधकले हटाऊंचा, असुद्धी शय होंचा, तो सब बंदा पहले हामिले आपनो क पीज़िए गर्णूच्वाव पात्रता माने थे भुजीओं ना। आपनो योग्यतालाई शिद्ध गर्णूच्वाव पून रूपमाँ एवटा साधक हुँँँँ अमेले साधना गर्णूच्वाव योब आवनाता हमाइवन परिन हमी कती साधना गर्णूच्वाव कि आ मन ले बिना कतई को आवास सुनी खना एकांत भावले एक घंटा बसे रहनुस। कोई नमा कसले देखाऊनों परेना मात्र एक घंटा बसे रहनुस। त्यस बीच मां यहा का मन मां बाहिर का देरै बावना अरू खेलीनु भाएना मात्र जता पट्टी लगावनु भाच त्यता पट्टी हजुर को मन गयो बने हजुर को साधना अगाडी बड़ दैछा। यह गंड़ा पिताउन कती गार होंच बावा कती महामारी होंच अब आम ले वन्यों माई हम तो साध कोई नों परशिक्षक पत्रें हों तीक्चा हामी लाई योग को प्रचार प्रशार का लागी एवटा हाम रोव उत्साह बर्धन का लागी साटिविगट बंडी दियो त साधन का लागी वोते हो तरह यो साधना को मार्ग मां कसाई को शैट सकता चाहिए यहां कसाई को साधना गरन्यों अब देर ही चन अस्टांग योग का बारे मां सुन्यों अनि यो आमिरे यमनियम का बारे मां सुन्यों आसन का बारे मां सुन्यों प्राणायाम का बारे मां सुन्यों ता यहा नेरा महर्ची पतंज लिले बननों चा कि यस का लागेता क्रिया योग आवश्यक छा प्रीया योग अगार है मी ले बड़ायों वने दुई टा कुला उन्च अबुए योग ले ख च्छन है तक प्रीया योग ell à समाधी तर्प साधक लाई उनमुख गर्दाचा। समाधी रट Конक्नालै जान farther पहले जती-जती-बादारूच जती जती बाधा हरू इन्च यी बाधा भन्नुस असुद्धी भन्नुस बिढ्न बन्नुस इन्च यस लाई किये गरदाए यस लाई हटाउंदे जानच बाटो सफा कर दिने जडाई सफा बाटो करी दिन च तो क्रिया योग में यदी बढ़नूचा वने कसरी बढ़ने तयसका लागी साधन पाद प्रारम्म गरियो मैं ले अलिकति यह भोमिका पनी लिये राये ताक हमी ले रमडरी यसलाई बुजन सकों ता उनुस एवटा सूत्र हमी उच्चारण गरूँ न्या हरू आज आपू उ खोलनों हुने चा आमी शूत्र उच्चारण का लागी ताकि शुद्ध उच्चारण हमी अरुको बीच मा रहोस रमाईले साधन पाद लाइप प्रारम्म गर देचु साधन पाद यो आमरों दोसरों पाद हो अनी साधन पाद मा जो सूत्र दिये को चा यस मा क्रिया योग बाट यस लाइप रारम्म गरे को चा तो यह प्रस्ण गरियो कि यो क्रिया योग के हो यस क्या लागी यह सूत्र चा उच्चारण गरनों लाए तापह स्वाध्याये शुर प्रणिधानानी क्रिया योग हा पपह स्वाध्या ये श्वर प्रणिधाना नी क्रियायोगः अब यसले हमिले छुट्यायों वने कि यसले आमिले छुट्यायों वने तापाह चा नहां हिरनोला तापाह चा अगाडी बिशर्ग चा तो यसले के बनने तापाह सवाध्ध्या ये श्वारप्रणीधानी मिल वदिए शुत्रु उच्वारन गरता चुट्याएर गरें इस प्रकार बनने परला यो तीन ओटा खुरा यानित दियो एवटा तप प्रणिद्धानद्धान रिख क्राणिदत्धाफ बनेगे शुत्रा येशरी प्रणिद्धान सब्सक्राइब प्रणी धाना मात्राई बनेर बाहे ना हामीले प्रणी धाना नी किने कि सजीलो को लागे हामीले तपहा बनेओ श्वाध्याय बनेओ इश्वरप प्रणी धान पनी बनेओ तर सुत्र लाई पनी मिलाउनुछ दा प्रणी धाना नी क्रिया योगा हा यस प्रकारले हामीले यस लाई उच्चारण गरन शक्चो ता एक पटक पहले पूरे शुत्रा हमी माथी को उच्चारण गरचों तेस मची एक पटक हमी तलको उच्चारण गरचों यह अरू पनी उच्चारण गरन वोला तपह स्वाध्याये इश्वर प्रणिधानानी क्रियायोगहा तपह स्वाध्याये इश्वर प्रणिधानानी क्रियायोगहा स्वाध्याये को स्वाध्याये को स्वाध्याये इश्वर प्रणिधानानी क्रियायोगहा उच्चारन गन्नो ला तापह स्वाध्याय इश्वरक्रणिधानानी रियायोगा तो येश को देरेईले अब्यास गर्नों भायको जा यालाई देरे-देरे दन्या अई गर्दै रहनो ला अन्तीम्मा आजा कस्तो गर्चम्णामी जो जो सुत्र जसले भन्नु हूंचा कि मेरो सुत्र शुद्ध व्यना वहां को लिंचमाज मेरो शुद्ध भाहे ना में ले उच्चारन गरन शकी ना इना तो वहां को एक दिजाना को लिए रहा के पहां गलति भाही रहे चा तैसलाए आमि शुदारने कोशिस गरों ला जसलाई लाग चा कि मेरो तो यो ठिक उच्चारन भाही शक्यों तो पची चेंगी वहाला ही आमीले ठीक वाला लाही तर ठीक ही चा, तो मेरो बेठीक चा भन्ने वाला को ठीक गरने प्रियास गरूला तरफ पची-पची अहीले के ही बेर्शं मा यसको उचारान गर्देई रहनु, सुन्देई रहनु, तो यसको अगाडी पनी अर्थ लाय प्रणिधाना नी बन्नाले यहाने रख्ये आयो ताप स्वाध्यायर इश्वर प्रणिधान यी ती नहीं को एक रूप तालाई क्रियायोग भनियो क्रियायोग मा फेरी ताप मात्रे आये ना स्वाध्याय मात्रे आये ना इश्वर प्रणिधान मात्रे आये ना ता कुने द्वीटा पनिया आये ना यो तीनई को संगम होनु परे ओ त्रिवेणी को संगम हो यो के को संगम हो त्रिवेणी को संगम हो गंगा जमना सरस्वती बने जई तप स्वाध्याय एईश्वरप्रणि धान यो तीनई को संगम क्रियायोग हो तो जीवन में महर्शी पतंजली जस्तो रिशी अरु वायना आमरो दैनिक जीवनला इसुधारने वाला अरु पन जीशी अरु छा किना मने पची वहां ले अबका आउने वाला व्यक्ति हरु को मन यस्प्रकार को हुने छा भविष्यको मन का अंतरहित वायरा अंतरने हित वायरा त्यो मन का भ Bent्रबंी पसेरा त्यो मनलाई सुध्ड गरेरा यो कलीकाल का मानो कसरी परमात्मालाई प्राप्त गर्न शक्षं यो एवटा सुत्र बद्ध सजिलो गरी हामरा स्वामनने उपस्तित गराए दिए अनि कहले हामिले बंदयोला क्रियायोग बने को अम्माईले बंदीन चुँ आई तप ईश्वर प्रणिधान श्वाध्याय हो अब तीने वटादा हम ले बंदयों या कहले बंदयोला क्रियायोग बने को स्वाध्याय इश्वर प्रणिधान रद तपो हो यह सरी हामले भनी दियों मने सरसर्थी हेरदा खेरी तो तीने वोटा आये आये आजुर विचार गरनों वोला रिशीले कुने ओर मा कुने क्रम मा कुने ना मरू दिये का चन मने त्यासको कहीनि कही महत्तों होला कुरा वुजन वाए नि ताप पच्छा ताप पची स्वाध्याय चा स्वाध्याय पची इश्वर प्रणी धान चा इश्वर प्रणी धान आदवा तेव आयो पहिले तेव पनी असंप्रज्यां समाधी को तीब्रसंबेगाना मासन जसको तीब्रबेग चा तीब्रसंबेग चा उनिहरू को चानो हु ये सरी अगाडी बड़े बने असंप्रज्ञात समाधी चाणों सिद्ध हुन्चा बनने कुरा होते हो और इस्वर प्रणिधान भक्ती मार्ग भक्ती योग तियो आपनो ठाउमा छा तरा जुन चंचल मनवाला हरू का लागी उनी हरू लाई लक्षित गरेर तार्गेट कसको लागी हो तो चंचल मनवाला जो पनी अस्थिर चित्त वाला अस्थिर चित्त वाला को चित्त स्थिर गर्ना जो यो प्रयास गरियो वहां का लागी ये उटा क्रम तोकियो क्रिया योगत हो तरक्रम तोकि दियो कि तपा स्वाध्याई इस्वर प्रणिधानानी पहले तपा बाठा प्रारम्म गर्नुस तपा द्वारा चित्त सुद्धी हो ला अनि चित्त सुद्धी भाए तपा अस्ति मेले ये उटा खीर प्रसाद मांगना गयेखो बाणों चेह सफा कर दियो वहने कूरा सुना थेन तमई खीर खीर तो अमीले तर हालल दीयो जो तरत पात्र दियो त्यसमें हालललीवन तर बाणों नहीं अब भाणो ने केछा गंदा छा अपवित्र छा मल्ले भरियेकँ चा वने खीर आलेको फ़ल्दाई उला खीर पर बिग्रे तो भाणो सफागरने परियो त्यों बाणो सफागरने केक त्यों तप हो ताप हो तापीनू परियो यही न? नापिनू परेो, सुन कसरी चमकिन चा का? सुन चमकाउनाता, तेओ शुन लाई, के-के लगार पहले आगों मा तपाउचना. आनी तेसको मैल जानचा? तेओ शुन लाई पनि आगों मा तपाउनू पर चा, अजी शुण कर्थे आपनो शु वास्तवीक हुआ वाया वहां? आगों मा तपाउनु पर चाते सुन ले पनी के गर चाता तप गर्यों अगनी मा तेदी पवित्र भाएर अगनी मा जलने अगनी मा तापी ने यह उठा तप गर्यों तो जीवन मा के रहे चाता तप आवश्यत चाता यदी हामीले तप गरना सक्यों मने यो क्रियायोक को दोसरों चरण यो स्वाध्याई चानी यो स्वाध्याई पनी भुजिन चा न भाया हामीले कथी पटा गड़ी में एर सक्यों आदा घंटा ता भाय शक्यों गुर्जी को अब है कथी पटा गेरें लो बनना स्वाध्याई ता आप आपाई विचार गरना ओला तीस मिनट आमरो गयो कथी पटा गामीले गड़ी एर सक्यों तो स्वाध्याई ये सरी होला रा एना स्वाध्याई ता गंटों गंटा सम्मा हामरो सुनी रहे पनी औरे यति चानों दियो आता गुर्जी ले एक गंटा है ना दुई घंटा पड़ाऊनों भयको अरे दुई घंटा थाही थे ना मतले यो बर्गले शुरू भयकी जस्तों लागयो तो यस प्रकार ले रमाउन्सक में पर्यों त्यों तप पची को कुरा हो स्वाध्याय अनि तप तप बाट तापिये को साधक अनि तेस्पची गरने वाला स्वाध्याय अनि तेओ स्वाध्याय बाट प्राप्त भयको जियान ले अवत तप पूर्वक आपनो जियान पूर्वक आपना संपून कर्मलाई इश्वरमा एब इश्वर में अरपन गर देशे त्यसका संपून क्रिया हरु नइ के बने योग बने तब तपका बारे माँ बताईयो जहाँ पनी तपके माँ तब तब तापिनों, तकसरी सारिरिक रूपमा, मानशिक रूपमा, वाचिक रूपमा, तो यो सबको लक्ष के हो, फेरी तेवन्चू, समाधी लाई प्राप्तगरनों, समाधी तर्व भावना उल्मुखनों, हामरा जती पनी बाधा अर्चन हरूचन, दुख अरूचन उनी ह पहरूलाई भाटावनू। काये इंद्रिय शिद्धिही अशुद्धिक्षयात तपसाहा काय इंद्रि काय बनना ले सरीर को सरीर तो अलोकिक वैयाल्ष मात्र तपले एवटा नया नया गोडा चलाओने वाला व्यक्ति घुडशवार माती बशेकोचा तेसले अनेक तरीकाले गोडा लाइके गर चा आप गरनू पनी तप हो तेस्ते यो सरीर लाई यो प्राण लाई इंद्रिय लाई मन लाई उचित तरीकाले अभ्यास द्वारा बसमा गरनू यो तप हो तपको एवटा सुन्दर उक्तिचा द्वन्द सहनम तप हो तप हो द्वन्द सहनम तप हो द्वन्द सहनम द्वन्द हरू पालती जमार एक किसम ले बसे का चाहूं खाना पीना छोड़ दियों सब चीज गरें अग तपका देरे रूप चाहूं तो यहां ने रजो बंदक हो जिये को हो तपलाई के बनियों बने यदि हामीले जाड़ो और गर्मीन मा एक किसम ले ब्यवहार गर न सक्यों भोक लागे कोचा प्यास लागे कोचा या अनेक अनेक बिविद प्रकार का भोज्य पदार्त हरू आमीले प्राप्त गरे का चाहूं यस मांचे समान रूप मां हामीले रहन शीक्यों मने सुक दुख मां हामीले समान रूप मां रहन शीक्यों मने हर सबहे को अवस्ता मां शोक भये को अ मां अपमान मा यह ना जुन सुके इस्था मा पनी यदि यहुदॉ हरो को स्था मा पनी यहां अमिले रहन सक्यों पहें हो आए यह को मार्ग प्रसस्त हो आप कि अब जूळ्य कि तरो Amit ढ़य बहुंद Noru कि द؟ तैक टाने सम Physics द?' यो किन चुप्प? आज यो भाई यो भाई यो बाधाप भाई ये सिमा पाया उर्धाम करोच तैय यो कि तुसम दरब अवह प्रती दुमित प्रते हु दे नुम् स्वाध्याई करेकर गर्नुचा चीना कि डैनिकी जीवन स्वाध्याई मां अड़ेक। तिसे बोली गारो होला जीवमां गारो होला बसना अप्ठ्यारो चाहा एवता गोडा कता हिचा और को गोडा कता हिचा अब के भनो अब यती मत्रे मनेरा हमीले छोड़ीने स्वाध्याय छोड़ीने कती दिन छोड़ने यो सरीर का लागी यसलाई माया मानेरा जबर्ष्ति डंडा अन्नुपवाए ना यसको हेर चागर दे आपना गरनु परने वाला दाइत्य हरू को सफलता पूर्वक निर्वहन गरनु तप हो यसरी अजर अरूले बसनो मैले यानेर श्वाध्याय गरावनु यो आफ़ैमा तप हो तपका लागी कुने अन्य उदाहरन दिनू पर देल यो उदाहरन परियाप्त होंच आनि सारिदिक वाचिक मानसिक तद्वंद सहन गरन सकेमा योग मार्गमा प्रविर्त रहन सक्च अब यहाँ कसतो होनू परें हो सुद्ध निशकाम भावले साक्तिक भावले स्रध्धाल गरिये को जो पनी कर्म चाई यो मार्गमा जो तप चा 652 लाए 17 मता हमीले बिभित तप गरें तेव त्यों मा मानीं कें उन्छा साथ्विक उन्छा राजसीक पनी क्यांना यह जानने सख़ीं चाहां करें पुजा करें पाघंड करें रहें। यह टो तके वाल निश्चित वुणा यह टो तक शनिक रिञा वह सब्सक्राइब नवा ने ब्रह्म लाई जानना शकिन जा गीता मां भगवाल लेखे बन्नु भारता हे भारता हे अर्जन तांस्तितिक्षश्वा यह अनेक प्रकार का दिशे ब्रह्म लाई इन्डेडी इस पी कुरारो के हुँँण यह सीत उस्ण शुक दुख दाहा यता शुक दुख दिने वाला हुँण इन्य हरुलाई जे जा शुख आये पणि सहनगल दुख आये पणि सहनगल अनि शहनु कसरिनी अजर वरता क्ये बनू हजर का सामने बिवेक कर नुगा चिंट कंस्व wipes ति भ१rices हं रूस सबै आई परे मा पने उनियरु को शहन गरनू तरह एवटा काम गरनो अप्रतीकार पुरोकम देरे प्रतीकार ओहो मला इता दुख आई परयो यो आई परयो के गरनू यस्तो गरनू उस्तो गरनू चिंता बिला परये तम अनि आपनो आपनो चिंता ता छदेई जा अनि एर्नुस्ता मला इस्तो भाय अजो बने रहा हमिले आपनो चिंता लाई आपनों कुरा मन चाहिं मान नहीं तो यह प्रकार को पनी नहोश तो तो आप आपनों दुख आए पड़े मा आमी ले जहां तेहीं गयर सुनाओने पनी आए आशन गर्चाओं नी आशन स्थिरसुखम आशनम यो आशन सही ढंगले गरना सक्मूपनी तप हो सारीरिक तप हो प्राणायाम गर्चाओं प्राणायाम विधिवत रूप मां गर्ण सक्मूपनी शारीरिक तप हो आए न किने कि बाहिर बाटा आमी शरीर संबंद चाहिं बेत्रगायर यसको अनुभूती अलग हो ला तहां आहार जो चाहार आहार आहार लाई सयमित राखनूपनी धेरे ठ अबूलो खुरा हो तियो पनी तप हो सामने मा अजुर बढ़न चाहार आह जे तीज़ गो दिन है दिनमा पनी कारियालें मां मस्तले चिलो चिलो आलेरा पनीर सनीर खुआ राती माँ पनी आपना जानने वाला ले बोला आई ना तेहां पनी खो पनीर सनीर खुआ चला आप घर माँ फुग न सकेगो चाहिए ना पहले तो केके उंचा केके उंचा आई अब किना सामने माँ देखें आहार माँ संयम भाये ना अरका को भने को कुरालाई रोक न सके ना तो हम रो हमेले आपने ही शरील लाई भिगार्या हूं तो यो तप होई ना तेहीं ले तो बताईयो निया हजर और तो राध दिन स्लोक को गान करना उंचा युक्ता हार विहार श्या युक्ता चे स्थाष्य कर्मसु युक्ताष्वप्ना वब leisure His युगभर कि दुखहा अनि तह यहाँ ने जो तप आये तो तपका तीन प्रकार हरू बताये कि सारीडि़े तप उनुपर्दे चा मांसिक तप उनुपर्दे चा रैस का संग इन वाचिक जगपनी उनुपर्दे चा तो सारीरिक तप के होनी ज्याहने रबतायो देवदुज प्राज्य पूजनम सौचा मार्जवम ब्रह्मचरियम अहिंशाम चा शारीरम तप उच्यते देवता, ब्रामन, गुरु और विद्वान हरु को पूजन गरनू पवित्रता मा रहनू सरलता हुनू ब्रह्मचरिय को पालन गरनू अहिंशा को पालन गरनू यो सारीरिक तप मा आउच्यते तब सरीर को तपका लागी पूजन, पवित्रता पनी उन परेव, शौच्यत पनी उन परेव, शरल्ता पनी उनू परेव, अहिंशा आधी को पालन पनी आमी ले गरन शक्नू परेव, अनि जती पुड़ा आगे आमी ले प्रारंब देखी गरें धेरेंज़े शब कुड़ा नुद्वेगा करम भाक्यम सत्यम प्रिय हितम चयत स्वाध्याया भ्याशनम चयवाव भाग्मयम तप उच्यते हाईशने कसा लाईटी तोव वचन ना भोलने अवी ते आव। यह देर हैं जितां भुचान भुचाना भालने हिंघ्म क्षौ लिए आढ़ा लगाउन?... है नुद्वेगा करण उद्वेग गरायो अबने के उन्च अरका को चित्त अलिगति दुखला तरह तपाईं को चित्त आपनो बड़ी बड़ी दुख ज्यादा दुख चा आपनो पनी आफुलाय बड़ी असर गर चाए न के उन्च आत्म गलानीमा जानचा पुंठा गरस्त उन्च तेछ इले उद त्पाध को पतन पा wn rainsonur तब यह वाचिक जप ए वाचिक जप मांझेल पनाइ तप गरनू ऑनको तब थब बढ़ागाजभक evil मन मा हलस रहोस, मन मा स्वम्यता रहोस, मन मा मोनता रहोस अनी अन्ताकरण का भाववर्श को पवित्रता यो मानसिक तप हो अब यह आमने थाचन बिना तप शरीर को तप, मन को तप, वचन को तप आपनो वर्ण आश्रम परिष्टिती योग्यता का अनुसार ले आपनो स्वधर्म को पालन गर्णू स्वधर्म पालन गर्दा के रिए सारी दीकर मांसिक कस्टलाई सहर स्वीकार गर्णू के ओ तप हो ऐसमा बनियों कि ना अतपस्वी नो योगहा शिध्यक जो dropboards आपास्वी बाए ना उनियर गोहात योग स्थ्द्यधान था आप माझेख को चैना उसको योग सिध्यक हो देना तपस्या साधक कोचित्त को प्रसना ता मा बाधित नहुने गरिगर नुपर्द चाल अब आमेले उठना मनतला ओद तरह उठना चाहे नो जबर जस्ती बसे रहत पनी तपस्यां उदेगें बड़ा प्रसंद्ध का साथ माहमेले तपस्या गरनुपर्द चाल तो यह सका साथ शाथ ही यह तो तबका बारे मात बुझी हो यो तब एक मात्र तब गरेऊ वने यह शरीर मा बीवित किसम का सिद्धियरू प्राप्त हुंछन। दोसरों बतायों कि स्वाध्याया, स्वाध्याय के हो स्वाध्याया, बेद को पाठ गरनो, पुरान हरु को पाठ गरनो, उपनिशत को पाठ गरनो, दर्शनाधी को पाठ गरनो, आध्यात्मिक सास्त्र हरु को पाठ गरनो, जसले बिवेक ज्ञान प्राप्त होस, बिवेक ज् प्रणवा कि जो इश्वर को वाचक को रूप में हामिले प्रणवला लियों तेसको जप गर्नू ओंकार को जप गर्नू गाहत्री को जप गर्नू त्रेंबक मंत्र को जप गर्नू स्वाध्याय मंत्र को जप गर्नू त्यों इत्यादी जो वैद्यक मंत्र हरू चन उनी हरू को जप गर्नू गुरू का मुखवाटा प्राप्त भय को दिक्ष्या मंत्र को जप गर्नू इस्ट मंत्र को जप गर्नू यो सबई पनी स्वाध्याय हो आपनी स्वाध्याही का वारे मा जाम बारे माइप अत्मा का गरतक है आत्माा यह जानने प्रियास घर्दसा में रिखे है यहींट लगा cambi ऑन हाफ पनी ऑलॉट सम्मा घ्यूट हरजिक दाने आत्मासं बाणी प्रस्ण गर्ददसा था पनी पनी आहे व शाथ वर अनि आपू नजीक का बंदु बांदो इस्ट मित्र हरु का दुख दर्द लाई देखे रहा यो जीवन यस्ते ही रहे चा बने रहा आपनो ज्यानला इग्रहन गरनू बनी स्वार्ध्याये हो अनि संसंगाई जो आपनो धन इत्याजी बाट टाला रहे रहा देरेई संपत्ती इत्याजी को परिग्रह ना गरे रहा आप अरइग्रह को अवस्तामा रहनू धना आधी मा पनी श्वत्थ रहा बंचा अपक्नो षवत्व स्वत्व स्वत्व始श रहे आपनों वद्व सथ रहा हनू यो मेरो हु और हने का अन्चाँ वो आत्म iya रहे थ्याभणी जसे लाए सकत्यों से येस बाठ सबत्य बाठ करण रहनु यह पनी एक किशन को स्वाध्याय हो स्वाको अर्थ बताये चार ओटा महिले वह स्वाध्या बताई सके आत्मा आत्मीय предлож' कि छज़को अब इस वह सब बारे म journée ही इनी हरू का बारे मा अध्यान गरनू यो स्वाध्याय हो यो चिंतान गर्नू अध्यान गर्नू आच्या कसाईले राम्रो प्रस्न गर्जानी तियो पनी हजरोले विवेक चुडामनी मा सुन्नुभ एवटा प्रस्न गर्यों शिश्चेले के प्रस्न थियो बनना सक्नों उन्चा को नाम बंधा कथमे सागता कथम प्रतिस्टाश्य कथम विमोक्षा कोशा वनात्मा परमाह का आत्मा तयोर विवेका कथमे तदुच्यता प्रस्न थाएक प्रस्न एकाओन नम्मिर महत जो परसंगर्यों यह प्रस्न माठाने गूरु प्रस्न में औहरे वह यह अ प्रस्न गरहा तीमीं तो यह 있다 का मार्ग तक देले अलई पड़ी सखेका रहे चग्व को नाम बंदा अगता निचाएख यह बंधन के जानने वाला यो बिव University प्रति अनरोध गहरे यो प्रस्ण बिवेक चुडा मनी को जान में यहां। यह वह ना कुझनी यह ना तुम जानों जर वह वंजन सके बुब चूडा मने को जानरो यह प्रस ये सैंकile पुत्तर भिवेक चुड़ामनी है, यो प्रस्न का साथ गुर्दे प्रसन भाया हो वह हो तो प्रस्न पनी रामरो गर्णू यो पनी स्वाध्याय हो प्रस्ण जिग्यां सा राखनू पनी देरही ठूलो पुड़ा हो बनिंचा राम्रो प्रस्ण गरे माने त्योने आदा उत्तर वैयाल जा उसको याना आदाता उसले अगाड़ी बड़ी सकेको होंचा जिग्यां सुका लागी तो स्वाध्याय में बताईयो कि जहां प्रणव आदी पवित्र ओमकार आदी को जप गरनू मोक्ष शास्त्रा आदी को अध्यन गरनू इस्वरप्रणिधान केलाई वन्नू तो इस्वरप्रणिधानम इस्वरप्रणिधानम सर्वक्रियानाम परमगुरव अरपणम आपना समस्त कर्म हरूलाई परमगुरु का रूपमा परमगुरु परम आत्मामा समर्पण गरिदिनू यो नई इस्वरप्रणिधान हो कसरी गरनो फेरी पहले कई जस्ते हि सारीरिक रूपले मानसिक रूपले वाचिक रूपले है ना स्चारिजिक रूपले, वाचिक रूपले, मानसिक रूपले समर्पण गरीजिनू, भगवान मा निश्काम रूपले समर्पण गरीजिनू, इस्वर समर्पण हो। भगवान लेके बन्नवाद, कि हेरा भगवान कई जहाँ पनी नाम, रूप, इस्थ्यादी को चिन्तन गरा, और जे कर्म गर्चव, जे खान चव, जे कुडा को तिमी जे जे अर्पन गर्चव, या जो अर्थर आखेरा तिमी तप गर्द चव, तद कुरुष्वा मदर पणम, तद जे तिमी गर्ण चाहन चो, यो जीवन को व्यवहार का लागी, अन्यका लागी, पनी जे गरी रहे काच, मा स्वाध्याई गराई रहे कोचु, त यो महीले गर्यको पुराब है, त यो पनी महीले परमातमा कई किरपाले गरी रहे प्रमात्मा काई किरिपाले हमीशुनी रहे का छाओ तेशी पर माथ मालाई लाख लाख धन्यवाद छा भटेर श्रमण गरने वालालेपनि अरपन गर्दिने यहली कि यत करो होसी यदसनासी यज्जुहोसी ददाजी अर्जुन तीमी जे गर्द छो तिमी ले जे कर्म गर्यों, जे खायों या जे हवन गर्चव, जे तिमी दान गर्द चव, जे जप इत्यादी गर्द चव, जे तप गर्द चव, त्यों सबाई के गरा? त्यों सबाई मामा अरपन गर्य जेव। एवटा, अरको पनी एवटा स्लोग बड़ा बढ़िया राम्रोचंत, काये नवाचा मनसें ध्रिये इरवा, वुद्यात्मनावा, प्रकृति स्वभावा, करो मियतिया सकलं परस्में, नारायनाये तिसमर पयतत, अफुले गर्द खेरी, नारायनाये तिसमर पयामी, तो यो क्रिया योग को देरे महत्तो चाहिरनुस, क्रिया योग को महत्तो यही कारण लेचा, किनकी यस मां सब बंदा पहिले तप आयो, तप का संसंग ही के आयो, स्वाध्याय आयो, स्वाध्याय पनी क्रिया योग मां आयो, अनि इस्वर प्रण नानाधी का बारे मां अजा मैले विशेश रूप मां यसे को चर्चा गरेर अगाडी बढ़िये चुने कि यो क्रियायोक का कुरा हरू, असुद्धी चय का कुरा हरू, समाधी का भावना का कुरा हरू, यो अगाडी पनी हैमीले बुजयों मने राम्रली अगाडी जाना सक्षम, तेसे ले यो एवटा स्लोक दोसरो यस साधन पादमा धेरें महत्तो पूर्ण चा, तीनोटा कुरालाई समेटियो, केके समेटियो, ताप स्वाध्याय, इस्वर प्रणिधान, यो तीनाईलाई मिले रा क्रियायोग बनियो, यसको प्रारंब हामीले कहा बाटा गरनो परें साहना जी, यसको हामीले प्रारंब गरनो परें इस्वर प्रणिधान बाटा, ठीक बने महीले, सबय कुरा भगवान मा अरपन गरेर या बाटा प्रारंब गरनो परें इस्वर प्रणिधान बाटा, इस्वर प्रणिधान बाटा, आईना, बन्नुस् बिल्कुर बढ़िया. ओ, तल्ला. अबार अमिले के पड़े हूँ? अच़्ा, प्रति भाजी वाजी बंदीनुस्ता तपा उस्वारप्रणी अबया ज़ाए शारप्रणी धाना नी हामिले प्रारंब का स्वार्णी धानाना वाट हो, स्वाध्याय वाट वो श्वाध्याय वाट ए अच्छा चित्वन वाट पनी बड़ा मुश्कर आए हो स्रीकांत सर अहजुलाइद मेले नसाद में पड़े आए तरह पनी कहा वाट प्रारम्म करने पर नोब बताई दिनुस्ता यो तो अब तेनी सर्फर्ति में बने किसारी ग प्रणिधान मा जाना सोगी नहीं गुरुमेर विचार मा एक अच्छा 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 प्रणिधाना नी क्रिया यो अगी मेले दे रही पठक है यो बने जोर जोर ले कि हामीले कहां जानू पर दचा हामीले पहले सीधे इस्वाध्याय मानन जाने इस्वर्प्रणिधान मानन जाने तप बात तपनू परद चा अनि निर्मला जी ले पनी बन्नवो जशरी सुन तप दचा एण जचरी तपनू परद चा अयना अन्यामिकाजी ठीक चैना राम्ड़ पड़ाई वही राच्छ प्रारम तप बाठ अनि तप तीन प्रकार का यह पनी विचार गरनों तप तीन प्रकार का यह पनी विचार गरनों यह कई उनुपर चाई वजेले बंचल नि ओंदी यह यह मन चाब हनेको मन का द्वारा वाल चा वनेक अमका द्वारा कर्मणा वनेको यो शरीर का द्वारा कर्मत सब्सक्राइब अब आमेले यह शारिरिक वाचिक मानसिक क्रम जो दियें शारिरिक वाचिक रब मानसिक योक्रम दियों शरीर बाटा पहले तपलाई सहन गरना सिकनूं तेस पची वाणी मापनी संयमता गरनूं जे पायो तेई न बोलनूं बोलने बेलामा सम्झनूं ता बिना विचारे जो करे सो पाछे पचताए काम विगारो आपनो जग में होत हसाई बंदीन उन्चाई वने रहा जग में होत हसाई तो एक दम एक दम चानोपनी काम गरनों तर विचार गरे रहा सबैकर महरुगरनों पड़े तक हावाट आपनो सारीरिक शुद्धता का साथमा निर्मला रामदाम जी यो शूत्र को लूआदसन गरनो स्थे सही लिए आत उठावनों बातेन शुद्धता का Our उचरां गरनोस तपह स्वाध्याージ्वारफड़ प्रड़र धान नि कंतुद्धता कैंवघत्टीर। इस्वरय प्रब्रडी धानानी रिया योगा अभेलाई रही – पूरा भन्नौस्त थियोपानी rahi रहामे यह श्वरय जाख मत्लादा को हार्णा कर्या योगा यह रहा यह अलगय को ठामा हैं प्लिन में थेशे में सबborनों आपा स्वाध्याय किशने और न करिं। आपाँ स्वाध्याय ईश्वरप्रणिधाना नी करियाईयोगा हुआ हुआ है ताप हस्वाध्य मिषा प्रणिध рук अ नीक्रिया योक राज अधियायश्वारप्रणनी द्हाननी क्रियायओग द्दोरा एक पडिज मांने छुट्यायनि आपनी आपैस द्दोरा स्रक्रोंी द्दोरी स्देट पुट्रण भातने एक पठना भ्राध्य के लिए थ होगा भंच्य है बंच सीरी पर्नू. निद्धाना निक्रिया योगा हा इश्वारा हा राक आगाली विशर्ग चा अजूर काया जूईता थोपला चा राक आगाली चाहिना बने इश्वारा हा ना बनने आए ना भाये को पुरा हमले किना जोड़ दिने हैं अनला या बहातीं है अर्कोसाना जी बजराचारी जी ओम्गरा आ उंट्र भुरु हास्करास तभास स्वध्याय दाए ज्वारा निक्रिया योगा हा यह से दी भानेभनिया आड़ा हाँ से अखितüyमने आड़ी चल्युनता चलादें कायि न्याहा अरुप्रति देरे देरे आभार ओ। शांति है शांति है शुबरात्री धन्यवाद।